आप देख रहे हैं Kmass News, हर समय आपके साथ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Kmass News. मैं हूं राम सुंदर। Kmass News की ताज़ा तरीन खबरों को देखने के लिए विजिट करें www.kmassnews.com।
आज उपस्थित हैं जनपद मऊ के अंतर्गत डीएम कार्यालय धरना स्थल पर। आइए यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पर एक बैनर लगा हुआ है, आपको दिखाना चाहते हैं। सौजन्य से ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार, रजिस्ट्रेशन संख्या दो सौ इकतालीस दो हज़ार बाईस, नई दिल्ली। लिखा है, भुगतान करो या सत्ता छोड़ो, ठग बेईमानो भारत छोड़ो। यह एक सितंबर 2024 से चल रहा है और अब तक चल रहा है। आइए यहाँ पर लोगों से बात करते हैं कि क्या इसका असर क्या इन लोगों पे हुआ है जिन्होंने भुगतान को रोक रखा है। आइए यहाँ पर लोगों से बात करते हैं। भैया अपना नाम बताएं।
सर मेरा नाम विजय कुमार मौर्य, ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार का मैं जिलाध्यक्ष हूँ।
विजय कुमार जी, आपका बहुत धन्यवाद, आज आपके पास न्यूज के साथ हैं। आप अपनी समस्याओं को बताएं।
सर समस्या हमारी यही है कि भारत सरकार ने जितनी भी चिट फंड कंपनियों को बैन लगाया है, हम उसके भुगतान के लिए अनवरत यहाँ पर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे हुए हैं।
कब से बैठे हुए हैं?
हम लोग पहली सितंबर से बैठे हुए हैं यहाँ।
क्यों बैठे हुए हैं?
अपने भुगतान के लिए बैठे हुए हैं।
क्या भुगतान होगा?
भुगतान जब सरकार ने कानून बनाया है तो उस कानून के आधार पर हमारी यही है, हमारा राष्ट्रव्यापी ये असहयोग आंदोलन चल रहा है।
अच्छा, कितने जगह पे चल रहा है?
ये पूरे राष्ट्र में हर जिले और तहसील स्तर पर चल रहा है, पूरे भारत में चल रहा है आंदोलन। हाँ, तो बस सरकार से हमारा यही मांग है कि सरकार ने जब अनियमित जमा योजना पाबंदी अधिनियम 2019 कानून बना दिया है तो उस कानून के अंतर्गत हमारा सरकार भुगतान करा दे।
तो क्या कंपनियां इसमें आनाकानी कर रही हैं?
कंपनियां आनाकानी क्यों करेंगी? कंपनियों पर तो सब सरकार ने बैन लगा दिया है, उसकी सारी प्रॉपर्टियां जो है चल अचल संपत्ति है सरकार की अथॉरिटी के पास है।
तो आपका भुगतान कौन कराएगा?
सरकार भुगतान कराएगी। इस एक्ट के आधार पर सरकार ने एक कानून बनाया है, उस कानून के अंतर्गत यहाँ के जिलाधिकारी को सक्षम अधिकारी बनाया गया है <clears throat> और पूरे उत्तर प्रदेश में हर जिले जिले पर एक फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना की गई है। यहाँ से हमारे आवेदनों का आवेदनों पर क्रिया करके जो कार्रवाई है कार्रवाई करके उस निस्तारण जो है हमारा फास्ट ट्रैक कोर्ट में यहाँ के जिलाधिकारी महोदय भेजेंगे और उस फास्ट ट्रैक कोर्ट के माध्यम से उस कंपनी पर एफ आई आर दर्ज होगा और कंपनियों को नोटिस जाएगी। अगर कंपनी अगर आकर हमारा भुगतान करती हो तो ठीक है, नहीं तो ये सक्षम अधिकारी उस कंपनी की प्रॉपर्टी सीज करके नीलाम करके उसका भुगतान कराएंगे।
चलिए, बहुत धन्यवाद। आप अपना नाम बताएं।
ह्रदय नारायण राय, पूर्व सैनिक।
ह्रदय नारायण जी, बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप तो एक देश के रक्षक हैं और आज आप इस धरने पर आए हैं क्योंकि आप पीड़ित हैं, तो जो रक्षा करने वाला हो यदि वो पीड़ित हो तो फिर इस देश की रक्षा कौन करेगा?
जी जी। ये बहुत गंभीर विषय है।
कि हम खुद पीड़ित हैं तो देश की रक्षा कौन करेगा। हमें यहाँ जिला प्रशासन से यही मांग है, हम आज एक तारीख से धरने पर बैठे हुए हैं और यही मांग है, सरकार ने जब आपको नियुक्त किया है हम लोगों का पेमेंट करने के लिए, हमारे भुगतान के पेपर आज डेढ़ साल पहले ले लिए गए, ना उस पर ऑनलाइन हुआ और ना ही कंपनी पर कोई नोटिस या एफआईआर हुआ, जबकि माननीय उच्च न्यायालय ने हमें स्पेशल जज दिया है। अगर ये एफआईआर कर देते बर्ड्स एक्ट के थ्रू तो हमारा छः महीने में हमें उम्मीद है कि हमारा पैसा मिल जाता, लेकिन जिला प्रशासन की लापरवाही या इनकी अड़ियल रवैये से हम लोगों का कार्य रुका हुआ है, इसीलिए हम लोग
आपको क्या लगता है कि भुगतान होगा?
भुगतान तो हम लेकर रहेंगे। जिस तरह से हम कारगिल युद्ध जीते हैं, हम कारगिल लड़ के आए हैं, माँ भवानी की कसम,
वो तो वो तो देश के बाहर के थे और ये देश के अंदर कैसे जीते?
मैं कसम खा करके कह रहा हूँ, इनको सबको नेस्तानाबूद कर दूंगा। जब तक मैं जिंदा रहूंगा, मेरी अंतिम सांस तक इनसे लड़ता रहूंगा और मैं अकेला पड़ जाऊंगा तब भी लड़ता रहूंगा, भगूंगा नहीं।
आइए और लोगों से बात करते हैं। आप अपना नाम बताएं।
जी नमस्कार, मैं सुग्रीव शर्मा।
शर्मा जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी फर्स्ट सितंबर से हम लोग अनिश्चितकालीन असहयोग आंदोलन पे बैठे हुए हैं और देश में बयालीस करोड़ लोगों का पैसा सरकार ने जब्त किया हुआ है और सरकार ही अनियमित जमा पाबंदी अधिनियम बना के रखी हुई है, जिस अधिनियम के तहत सरकार ने जो है लोगों को जमा धन का दो से तीन गुना देने के लिए बोला है और ये कानून 2019 का ऑलरेडी बन के जो है पार्लियामेंट में पास भी है।
अब मैं जानना ये चाहता हूँ कि आज 2024 चल रहा है, ये सत्र खत्म होने वाला है और ये 2019 से बन गया है, जो कानून बन गया है और आपका पैसा कुछ कई सालों से फंसा हुआ है, तो अब तक क्यों नहीं हुआ?
जी।
जो चार पाँच साल का जो समय बीता है, अब तक क्यों नहीं हुआ?
जी, सरकार की इसमें टोटल लापरवाही है। सरकार जिस दिन चाह देगी उस दिन ये सारे बयालीस करोड़ लोगों का पैसा जो है पेमेंट हो जाएगा।
यानी इसका आपका कहने का मतलब हुआ कि जो भी आप पीड़ित का पैसा जो रुका हुआ है, कंपनियां रोकी है, इसमें सारी जालसाजी सरकार की है।
जी जी, टोटल हंड्रेड परसेंट नहीं, दो सौ परसेंट सरकार की जालसाजी है।
हाँ, तो आप क्या कहना चाहते हैं?
हाँ सर, मैं यही कहना चाहता हूँ कि शासना प्रशासना की कमी है पेमेंट में।
हाँ, यानी शासन प्रशासन की कमी है, सरकार की कमी है।
हाँ। जी। हाँ, सरकार की कमी है।
अच्छा,
वो लोग देना नहीं चाहते हैं सर।
हम्म,
आज मान लीजिए इकतीसवां दिन है, धरने पर बैठे हुए हैं हम लोग। कोई क्या सर, कुछ नहीं, इधर से वो कहते हैं कि यहाँ गया कागज़, यहाँ वहाँ कुछ नहीं हो रहा है सर।
इसका कुछ असर दिखा? यानी सिर्फ हिला वाली करते हैं।
हाँ, हिला वाली करते हैं सर।
हाँ, अपना अपना बताएं, अपना नाम
सरकार दिनानाथ यादव।
इन्होंने यादव जी, आप क्या कहना चाहते हैं?
जी।
आप एक सितंबर से बैठे हुए हैं,
हम यही कहेंगे कि सरकार जब तक हम लोगों का पेमेंट नहीं करेगी तब तक हम लोग यहाँ से हिलेंगे नहीं। अपना पक्का है, हम लोग मर जाएंगे लेकिन पेमेंट लेकर जाएंगे।
पक्का है? अच्छा,
हाँ, हम लोग यहाँ आत्महत्या कर देंगे लेकिन पेमेंट सरकार से लेकर रहेंगे।
आपके बच्चों का क्या होगा?
बच्चे जो है जो अपने पैर पर रहेंगे, जैसे होंगे वैसे होंगे।
लेकिन।
आप अपना बताएं ओपिनियन, क्या चाहते हैं आप? क्या सरकार आपके भुगतान करेगी कि नहीं करेगी?
सर
आपको भुगतान मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
सरकार जिस दिन सर चाह दे कि नहीं भुगतान करना है उसी दिन हम लोगों का साला कल्याण हो जाएगा। लेकिन सरकार चाहती ही नहीं है इन लोगों का भुगतान।
आखिर में सरकार क्यों नहीं चाह रही है, ये जानना चाहते हैं आपसे।
सरकार सर खुद जो है कि सरकार जो है कि चोरी कर रही है।
किस सरकार की बात कर रहे हैं?